इस तो थोड़ी थोड़ी बरफ हम लोगों को यहां से मिल चुकी है यह देखो उपर को हो सकता है जाधा होगी अंकल कितनी बरफ लगी थी यहां पर आदा फूट बरफ लगी थी अब आधा है अब अब जो गाइस गुट मॉर्निंग वेलकम बैक टू चैनल कैसे आप सब लोग आई होप आप सारे लोग मस्त होंगे और हम भी मस्त है तो गाई जब एक नए दिन की शुरुआत हो गई है नए दिन की शुरुआत पता कांसे और यह सीधा तेल के से बगीचि तो मैं उसकर के मैं सुब़ ही आगया था फिर यहीं से मैं ब्लॉग की शुरुआत कर दा अब मुझे यहां पे एक गड़ा खोदना है यहां पे गड़ा खोदूंगा फिर वहां से बड़ी सी इतनी मोटी होगा है लकडी उसको यहां पर लगाना है और उसके चारों तरफ गहास रख देंगे फिर हमारा काम सेट हो जाएगा तो अब ही काम शुरू करता हूं पहले यह गड़ा तो बना देता हूं सबसे पहले फिर उसके बाद बागी के काम देखेंगे देखेंगे अब यह अच्छे से अपना निप्टा दिया है जिसका की गड़ा आप कह सकते की गड़ा मैंने बना दिया है एक नंबर अब यहां से निकलूंगा मैं परे को परे से बोलकडी लेके आँगा फिर उसको यहां पर अड़्जेस्ट करेंगे और उसके लिए पैकिंग ग्रेनी प अब्सक्राश कराइब भी फिर उसके बाद मैं इसको लेने गया इसको लेकिया यहां लगाया और गड़ा चोटा होने के कारण उना गया इस गिर गए इसारी महनत खराब गड़ा बी तूट गया मतलब एक फिट गड़ा को दावात मैंने और आप गिर गया तो फिर मैंने कि यहां वाला गड़्ा तो तूट गया था फ़िर अबनाय गड़ा यहां बना दिया है नहीं कर दिया है कि मैंने आइफिल टावर खड़ा कर दिया यह देखो यह बात यह हो चुका है मेरा काम अभी यहां से मुझे निकलना है घर अभी दीदी बगेर आएंगे तब मान निक पढाँ अब घर को घर पे मुझे अब ब्रेक फास्ट भी करना है ना दोना भी एफश भी ओना है सारी चीजे कान्मी तो अब भी जाता हूं यहां से जल्दी जल्दी घर और यहां परे पॉंचूंगा दुश्मन की टेरिट्री में वहां मुझे कुटाटा करता है रोड जा जल्दी जल्दी घर आया और रास्ते में मुझे मोटू का फोन आया वो कहता कि चाइंसल चलते है तो उसकी गाड़ी उधर फसी हुई है पर्सों की जब वो सनो फॉल हुआ था ना तो उस टाइम की उसकी गाड़ी उधर ही है तो अभी वो जा रहा है उधर और उसने बुला कहा कौ़ को लोग हम लोग चल पड़े है यहां से मैं और मुटू मुन्ना तो पड़ ज्था रहा है मुन्ना नी अर रहा है मारula मुच्छा मुटू से लुऑ चला ए तो फ्लो में कवी अब यहाँ से नीकल थे हम लोग जीजा पहुँच गया हो दिशे इक चाइआ है हम जो हम अपनी गाड़ी का experience motor से मोटो चला रहा है गाड़ी और मैं लटाव साइड में इसको लगती है चौड़ी और गाड़ी देखो गाड़ी तक का कि इतनी गंदी रखी हुए हमने तब लग रही है एक दो दिन चलाएगा फिर नॉर्मल लगेगी अपनी गाड़ी कर दी है उधर पार्क नीचे कहीं जाड़ियों के बीच थोड़ी थोड़ी दिखरी होगी अपने को मिल चुकी यहां पे नई लिफ्ट जो की है है एपी भाई हेलो हैपी भाई हेलो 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 अब यहां से ले जाएंगे आमें आपी भाई उपर से अपनी तो अब फिलाल हम लोग चैंशल से थोड़ा सा नीचे मतलब 7-8 किलो मेटर नीचे मतलब इस हाइट में पहुंचे हम लोग तो ऐसी आसी कहानी है मैं रास्ताय तो आपको रोज रोज दिखात है ताव इसले मैं थोड़ा उपर आएके हाइट में पहुंचके मैं सो चमा है से रिकॉर्ड करना शुरू करूंग और इधर ना थोड़ी बहुत बरफ शुरू हो चुकी है थोड़ी बरफ दिख रही है उपर को तो शायद हो सकता है जादियो क्यूंकि हमने नीचे से तो हो सकता है कि वहां पर बरफ जादा होने के चांसे थोड़ी थोड़ी बरफ हम लोगों को यहां से मिल चुकी है ओपर को हो सकता है जादा होगी पर यहां को इतनी है अभी जो पहुंचते है वादियों में और दिखाते आपको जो व्यू मिलता है इस जगे से वह तो इजिसके बाड़ी थेना होगे लिए लादा की अरिया में एंटरो हो चुगे गाइज यहां से ना अज़ा शानदार विव उमिलता ही यह देखो यह बात कि अर्म्हें वा चलती है हाँ हुआ हम लोगो है हां प्रफ। और यहांपे रुक थे थोड़ी देर के लिए क्योंकि यहां पर अंकल के ना फोन को कनेक्ट करना अमने गाड़ी के साथ हिन इदो इदर हा इदर है यह देखा रहा था कि इधर इदर है बार ईप गाइज यह stepping बाक भी भार ंज अभी ओग वकं के अंक्ल कMary का उटा फ करए अब यहाशrak है में इस मैं है low अबसे नाम्र कानेक्ट है? नाई नहीं हो गया ओना कनेक्ट है इसको तो कर सकता कर नेन निचे पहले हाँ करीको अबसे पार से नीचे पहले हाँ अबसे दबाड भाले लो जी कर ले लेदा अबसे लत वाओ यह फंद्ट पहले चार्सो दस अंकल के साथ अंकल से कनेक्ट नहीं हो रहा ना इसकर के छिर अम रोको को गए यहाँ बहुत लगी है इधर को जानी सकते हिदर हवाइं बहुत चलती आवाज आज कुछ नहीं आएगी इसलिए में पिछे को आया हूं यहाँ पर सरुताल के लोकेशन नहीं है और बरफ बहुत तो बिल्गुल भी है ऊब उदर आगे है लगाव सभाव साहीं हएज अंधर यहां ननुकल होई तो तो बिलकुल साफ है चका चक मौसम अभी अहां शेक यहां पर हवाएं बहुत देज़ चलती आगे को रुकेंगे कहीं खाएंगे पीएंगे कुछ उदर रुके बस यहां पर इतनी कहानी है और कुछ दिन पहले हम उदर गए वेते यह गाड़ी थी गाइस यहां पर छोड़ी हूँ सच हमारे उस पिछे वाली गाड़ी में यह वाली गाड़ी यहीं पर छोड़ी थी अभी इसको लेके जाएंगे यहां से घर ताजा ताजा परफ से इनों तो मेरे उपर अमला करती है वो भी स्पेक्स पे मारी है गाई स्पेक्स पे यह बस यह दो जार तेईस की सर्दियों की पहली बरफ पहली बरफ फस्त मोफ फॉल लोग पहुंचुए है यहां पर अंकल जी के डिरे पें पहुँचुए हैं अंकल जी घर जा रहे हैं अभी अंकल किती बरफ लगी थे आँपी आदा फुट बरप लगी थी और बता उंकल कैसे आप यहां बेना आवा बहुत देज चल रही है पता नहीं वह थोड़ी क्लियर नहीं आ रही हो गया आवाज में दिखत हुती है आप ऐसे-एसी कहानी है अब यहां पर अंकल के बार उखे वे थे अब यहां से निकला जाएग अंकल भी जाएगे घर अंकल ने भी अपना सामान त्यार के अगर जाने के लिए ठीक है अंकल भी जाते है फिर दीरे निकलता है यहां है बच्ची विबर सर वाली साइड हो गया ना बरफ बाकी नहीं है यहां देगो राशन पानी है यह सफर कहा हमारे इतनी स्टिंगे पी काफिला पहुंच चुका है जिरो पॉइंट से काफी एरे और यहां से व्यू जो मिलता है ना व्यू और यह है लडूट के जो देपता है उनका खुथान कह सकते हैं यहां पे हवाइं बहुत तीज चलती है पीची को जाता हूं यहां पे लंच करने के लिए रुके हम तो उनको प्लेट में निकालेंगे फिर उन्हें खाएंगे फिर यहां से आगे कियात्रा कंटीन्यू करेंगे तो मोमोजम ने उड़ा दिया इतनी बूख लगी इसमेर से वेट नहीं किया गया तो अभी अब खाक पी के निकल चुक है यहां से घर को सिसा बड़ा ही गंदा है चलते हैं अब अब रुकिंग रास्ते में गई हैं तो पहुच चुके हैं लड़ोट में और ऐसी बजरीय मूँ पे धूप और इधर लगा है जाम वही वाली वात जिसको हम हर रोज बोलते हैं यहां पे लग रहे हैं अडंगे दिवारे बन रही है यहां पे तो उसक्या जाम है लगावा अब पतानी वह कितनी देर का जाम है कम तक है कोई आइडिया नहीं है दूप का तो क्या ही कहने चोटी पे गए हुए थे गाईस हम लोग उधर इधर इधर तो बहुर्फ है नहीं यहां तक पहुंच जाते तो बात कुछ और होती फाइनली पहुंच चुके हैं गोलिवाज के पास गोलिवाज अबैलिंग करने लगा लेगे वन रॉंडर रहा जार गाईस ऐसा नहीं है यह यह वन्दा माड़ा नहीं है तो सारे काम करता है जा गाडी के काम भी करता है आज सुनिक काम कर रहा है चूले भी बनाता है nhânद में यह वो नटट्य जो मिया जाता है देखना या चूला दिखा आब हो जूला है बैटे बढ़ीया काम कर रहा है एँ पेज केसा देग शुट बोल रहा है नहीं इसका नाम ही रखाएँ गोलिवाज और अपनी गाड़ी के पास बिद बूशन राना मेरे साथ चल बेटे बूशन बैट जा जा जड़ा गड़ी च्यों आज तो ही सहाव मजा है ना गाड़ी में तो अपर की चड़ वालिये गाइस बहुत लादा हमारी गाड़ी क्या कर सकते हैं चलो निकल के हैं अपने मंदिर क जंगलों में और इधर है सारी देखो देख रहे हो कितनी बड़ी टीम है इधर और इधर अब जा रहे हैं से लकड़ियां थी यहां पर इकट्ठे की हुई वह वह वीली निकली आगी निजल रही है तो अब यहां से जाने लगे ग्राउंड की तरफ बंदे कैसे गुसेंग गोलु गोलु आया बहुत टाइम के बाद बढ़ा बढ़ा के बाल देखो बंदे ने लंबे कर दी है बहुत ही लंबे हो गया डेड लॉक मर वा देखो डेड डूड करवाने माला इन बालों को पता निवाग कैसा ही दिखेगा पर आपको जरूर दिखा देंगे जैसा भी प्रिकार देंगे तो अब ही सीने साइक इस ब्लोग में इतना ही इस ब्लोग को कर रहा हूं यहीं पर अदू मीद करता हूं कि आपको यह ब्लोग बहुत पसंद आएगा लाइक शेयर कॉमेट सब्सक्राइब सारी चीजे कर ले ना मेलते हैं नेक्स ब्लोग में तब तक के बाइ